हेलो एवरीवन, सभी का welcome है। आज की क्लास में दो दिन पुराना ये Editorial अपने कवर करने वाले हैं। Superconducting Hype इसका टाइटल है। आठ अगस्त को ये आर्टिकल अपने कवर नहीं कर सके, उस दिन अपन को एक ब्रेक लेना था, लेकिन ये इतना प्यारा और इतना इन्फॉर्मेटिव आर्टिकल है कि इसको कवर करना ज़रूरी है। ठीक है, ये आर्टिकल साइंटिफिक थीम का है और सुपर कंडक्टर्स की बात करता है। चलिए क्लास को शुरू करते हैं अपने क्विज के साथ में। जो भी इस आर्टिकल में सीखेंगे इस क्विज पे आप अप्लाई करेंगे at the end of the class. Grammar भी, वोकेबलरी भी और कॉम्प्रिहेंशन भी, तीनों एस्पेक्ट्स इस क्विज में कवर्ड हैं। सॉल्यूशंस क्विज के at the end of the class ही करने वाले हैं। आइए क्लास को शुरू करते हैं। अपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, जाकर के टेलीग्राम पे सर्च करें at the rate your English tutor जैसा दिखाया गया है, और इस ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। इसमें आपको सारी पीडीएफ, सारे नोट्स, सारे नोटिफिकेशंस हर क्लास के आपको एडवांस में मिल जाते हैं। चलिए, कह रहा है जी superconducting hype. Hype word का मतलब समझते हैं आप? किसी चीज, चीज़ का बहुत ज़्यादा चलन में होना, किसी चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी होना या जिस पे बहुत ज़्यादा बात होना, हाइपर एक्टिविटी होना, उसी को अपने हाइप बोल देते हैं शॉर्ट फॉर्म में। और सुपर कंडक्टिंग का मतलब होता है जो हाइप बनी है सुपर कंडक्टर्स के चारों ओर। सुपर कंडक्टर्स एक फिजिक्स का कॉन्सेप्ट है, अभी आपको आगे इसको समझाएंगे कि क्या होते हैं। कह रहे हैं सुपर कंडक्टर्स को लेकर के जो साउथ कोरिया ने डिज़ाइन किया है, बहुत हाइप हो रही है, बहुत बातचीत हो रही है, बहुत ज़्यादा इन पे, अ, कंट्रोवर्सी हो रही है। और बात कर रहा है on South Korea's L K nine nine, South Korea के इस मटेरियल की जिसका नाम है एल के नाइन नाइन, और जिसको साउथ कोरियन गवर्नमेंट क्लेम करती है कि ये एक सुपर कंडक्टर है रूम टेम्परेचर पे। अगर ये बात सच है तो एल के नाइन नाइन दुनिया का सबसे महंगा एलिमेंट हो सकता है, अगर ये बात इंडिपेंडेंट रिव्यूज़ में सही पाई जाती है तो। समझ गए, इसलिए वहाँ पे बहुत हाइप हो रही है। टाइटल पैराग्राफ को देखते हैं क्या कहना चाह रहा है। कह रहा है independent verification is crucial on claims about new material. कह रहा है बिल्कुल स्वतंत्र जांच, इंडिपेंडेंट वेरिफिकेशन होना चाहिए, और वो बड़ा क्रूशियल है, बड़ा ही ज़रूरी है। क्रूशियल समझते हैं ना, जो नेसेसरी हो, एसेंशियल हो, वाइटल हो। और किस बारे में? उन क्लेम्स के बारे में, उन दावों के बारे में जो लेकर के हैं नए मटेरियल को, एल के डबल नाइन को, जिसको साउथ कोरिया क्लेम करता है कि ये एक सुपर कंडक्टर है। तो अगर साउथ कोरिया की बात सच है तो इस बात का इंडिपेंडेंट वेरिफिकेशन हो, दुनिया भर की साइंस लैब्स के अंदर इस मटेरियल की जांच हो, उसी के बाद में इन दावों को हम सच मानेंगे। उससे पहले तो ये सारी हाइप है, है ना। हो सकता है साउथ कोरिया जो है मजाक कर रहा हो, अप्रैल फूल बना रहा हो, मतलब इस तरह की इसकी थीम है, इसकी टोन है इस आर्टिकल की।
चलिए आगे बढ़ते हैं। क्रूशियल आपने देख लिया, imperative necessary, verification is the subject of the sentence, is इसकी वर्ब। आगे बढ़ के इस आर्टिकल की सारी वोकेबलरी पर नज़र डालते हैं एक साथ। अगर सारे वर्ड्स को देख लोगे तो पढ़ते हुए आपको डिस्टर्बेंस नहीं होगा। एक लाइक और एक शेयर क्लास को जरूर से दें एज ऑलवेज, इससे चैनल को और इन क्लासेस को काफ़ी रीच मिलती है यूट्यूब पे। और जिन बच्चों ने ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, ज़रूर से अपनी एंड्रॉयड और आईओएस ऐप को डाउनलोड कर लेना। ऐप पे आपको सभी कोर्सेज मिलेंगे जिनमें पर्सनली आपको गाइडेंस मिल जाती है। राइटिंग के कोर्स में आपको लिखना सिखाया जाता है, आप लिख सकते हैं सत्तर से अस्सी घंटों में। इस कोर्स पे कुछ डिस्काउंट चल रहे हैं, फ़ायदा ले सकते हो इस कूपन कोड की मदद से आज। इसी तरीके से यूपीएससी कंप्लीट माइग्रेशन कोर्स में आपको UPSC prelims, mains, answer writing, essay, precis, grammar, vocab, everything is covered in this course. Hindi से, गुजराती से, बंगाली से, पंजाबी से आप इंग्लिश में माइग्रेट कर सकते हैं यूपीएससी किसी भी सिविल सेवा एग्जाम के लिए, इसका भी फ़ायदा ले सकते हैं। बैंकिंग का कोर्स भी अवेलेबल है जिसमें प्रीलिम्स, मेंस सभी बैंकिंग एग्जाम्स की आपको तैयारी करवाई जाती है। इसी तरीके से सभी एसएससी एग्जाम्स का भी फुल प्रैक्टिस पैकेज अवेलेबल है। Download the app today, comment section में ऐप का लिंक रखा है। चलिए अब आगे बढ़े, क्लास को शुरू करें। ये कॉन्टैक्ट नंबर है टीम से बात करने का व्हाट्सएप के थ्रू। चलिए अपनी वोकैब शीट है आज की। टोन बनेगी साइंटिफिक और रियलिस्टिक, Superconducting Hype है ना, Superconducting Hype. चार वर्ड्स हैं अपने पास, आयरोनिक, सोफिस्टिकेटेड, प्रिसाइज और विशिएट। थोड़ा सा जूम इन करके देखते हैं। देखिए आयरोनिक का मतलब होता है जिस चीज़ में आयरोनी हो। जस्ट अ मिनट। आयरोनिक का मतलब होता है जिस चीज़ में सरकैज़म या आयरोनी हो, उपहास हो। उपहास समझते हैं ना, आपने किया कुछ और कहा कुछ, तो वो अपने आप एक उपहास की बात हो जाती है ना, आयरोनिक बात हो जाती है। जैसे कि एक सेंटेंस बना के देखते हैं, the promoters of the company have made an ironic decision of selling their holdings. Company के प्रमोटर्स ने एक उपहास भरा डिसीजन लिया है अपनी होल्डिंग्स को बेच देने का, अपने हिस्से को सेल कर देने का। जनरली कंपनी का मालिक अपनी खुद की होल्डिंग्स को पूरा बेचता नहीं है, बेच रहा है तो वो आयरोनिक डिसीजन है, जरूर ही कंपनी में कोई परेशानी होगी जिससे वो कंपनी को बेचना चाहता है। पैराडॉक्सिकल, सिटारिकल, कॉमिकल, सेडोनिक सभी जो है आयरोनिक के सिनोनिम्स हैं। आज आयरनी नाम का नाउन है ना, इसको आर्टिकल में देखेंगे। चलिए अगला वर्ड है अपने पास सोफिस्टिकेटेड। सोफिस्टिकेटेड का मतलब होता है रिफाइंड, मॉडर्न, न्यूएंस्ड। अगर कोई शहर का सूट बूट पहना हुआ आदमी आपने देख लिया तो वो सोफिस्टिकेटेड हो जाएगा। अगर कोई इक्विपमेंट आपने ऐसा देख लिया जो बहुत अल्ट्रा मॉडर्न है तो वो सोफिस्टिकेटेड हो जाएगा। अगर कोई गांव का आपने अनपढ़ आदमी देखा तो वो सोफिस्टिकेटेड का उल्टा हो जाएगा, जिसको हम बोलते हैं रस्टिक, है ना, गांव का अनपढ़ आदमी रस्टिक। या आपने नोकिया का फ़ोन उठा लिया, वो पुराना वाला, वो एकदम पत्थर जैसा है ना, डबल थ्री वन फाइव, तो वो एक रस्टिक फ़ोन है, पुराना फ़ोन है, बस पुराने टाइम का फ़ोन है ना, बिल्कुल मॉडर्न नहीं है। तो इन दोनों वर्ड्स को आप याद रखेंगे जोड़ा बना करके, सोफिस्टिकेटेड और रस्टिक एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं। स्कैमर्स, कुछ इशू हो रहा है आज इसमें ना, Scammers nowadays are using sophisticated technology to cheat in their examinations. Scammers आजकल यूज़ कर रहे हैं सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजी को अपने एग्जाम्स में नकल मारने के लिए, चीट करने के लिए। तो ये वर्ड आप आर्टिकल में देखेंगे। नेक्स्ट वर्ड है आज का प्रिसाइज। प्रिसाइज का मतलब होता है सटीक, एग्जैक्ट या accurate. The management has issued precise directions for the workers. Management ने बिल्कुल सटीक सी डायरेक्शंस जो हैं इशू की हैं वर्कर्स के लिए। इसको अनएम्बिगुअस, अनइक्विवोकल या वेल डिफाइंड भी बोल सकते हैं। ये वर्ड आप आर्टिकल में आज देखेंगे प्रिसाइज। अगला वर्ड है जी विशिएट। विशिएट का मतलब होता है करप्ट करना, किसी चीज़ को बिगाड़ना। अगर किसी का दिमाग ख़राब कर दिया आपने, उसको गलत काम सिखा दिए, तब भी विशिएट किया। अगर किसी दूध में पानी मिला दिया तब दूध को विशिएट कर दिया। आसपास के एनवायरनमेंट के अंदर गंदगी फैला दिया आपने, तब एनवायरनमेंट को विशिएट कर दिया। कहीं पे भी पोल्यूशन, अडल्ट्रेशन, कंटेमिनेशन या रूनिंग करेंगे, विशिएट वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। The capitalism is often accused of vitiating the social fabric of a nation. Capitalism पे अक्सर आरोप लगता है विशिएट करने का, करप्ट करने का, सामाजिक ढांचे को, सोशल फैब्रिक को किसी भी नेशन के। ठीक है, तो ये वर्ड आप आर्टिकल में देखने वाले हैं। चार वर्ड्स हैं, डिटेल में हो गए। अब आ जाओ आर्टिकल पे, एक समरी आपको दें किस बारे में लिखा हुआ है। अगर आपने थोड़ी बहुत फिजिक्स पढ़ी है या नहीं भी पढ़ी तो भी समझ लो सुपर कंडक्टर्स क्या होते हैं। अगर आपको पॉइंट ए से पॉइंट बी तक पावर को या इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसमिट करना है तो आपको एक तार की ज़रूरत होती है, एक वायर की। इतना तो आप समझते हैं ना। जनरली ये वायर्स होती हैं कॉपर की। कॉपर वायर्स इसलिए होती हैं कि इन तारों में ट्रांसमिशन के वक्त कम से कम एनर्जी का लॉस हो। पॉइंट ए से अगर 100 एम्पियर भेजी गई है तो पॉइंट बी तक 100 एम्पियर ही मिले उसी वोल्टेज के साथ में। ऐसा तो बिल्कुल पॉसिबल हो नहीं पाता। यहाँ से 100 एम्पियर भेजिए तो वहाँ पे 99 एम्पियर मिलेगी, 98 मिलेगी या 90 एम्पियर मिलेगी, है ना। इस तरह से बीच में लॉस ज़रूर होगा। कॉपर वायर का इस्तेमाल करके इस लॉस को कम से कम किया जा सकता है। अगर स्टील की वायर का इस्तेमाल करें और कोई वायर लगाएँ तो उससे जो है नुकसान ज़्यादा होगा। लेकिन सुपर कंडक्टर्स फिजिक्स में एक ऐसा कॉन्सेप्ट है, ये ऐसे मेटल्स हैं जो पॉइंट ए से पॉइंट बी तक बिना किसी रेजिस्टेंस के सारी इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसमिट कर देते हैं, बिल्कुल भी लॉस जो है बीच में नहीं होने देते। पर समस्या है सुपर कंडक्टर्स की ये कि इनको आप बना नहीं सकते हैं नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे। आपको minus two thirty five degree Celsius के आसपास जो है किसी चीज़ को ठंडा करना पड़ेगा, तांबे को या चांदी को, फिर ये सुपर कंडक्टर में बदल जाएगी। अब इतनी ठंडी चीज़, इतनी ठंडी तार कहाँ से लाएं? नहीं ला सकते ना, लैब में ले आएंगे लेकिन लैब से बाहर कहाँ से लाएं? हुआ ये कि साउथ कोरिया ने ये बोला कि ये ठंडा वंडा करने का सिस्टम ख़त्म करो, हमने एक नया एलिमेंट बना दिया है एल के नाइन्टी नाइन।
और ये जो है ना minus two thirty five degree नहीं बल्कि रूम टेम्परेचर बाईस डिग्री पच्चीस डिग्री सेल्सियस पे सुपर कंडक्शन कर सकता है। हमारा आर्टिकल कह रहा है कि ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ी खोज होने वाली है अगर साउथ कोरिया की बात सच्ची है। इंडिपेंडेंट वेरिफिकेशन करवाई जाए, साउथ कोरिया इस मटेरियल को दुनिया भर की लैब्स में भेजे इसके टेस्टिंग के लिए। अगर ये सही पाया जाता है तो इसके साथ में बहुत सारे साइंटिफिक और फाइनेंशियल गेन्स जो हैं साउथ कोरिया का इंतजार कर रहे हैं। लेकिन ये तभी होगा जब साउथ कोरिया इंडिपेंडेंट वेरिफिकेशन करवाएगा, जो कि साउथ कोरिया भी करवाने से मना कर रहा है। समझ गए समरी इसकी। चलिए आज की टोन है साइंटिफिक और सजेस्टिंग। शुरू करते हैं अपने आर्टिकल को। ये सुपर कंडक्शन जो है अभी आपको आर्टिकल में थोड़ा और डिटेल में बता दिया जाएगा। कह रहा है जी, unlike most other developments in the field of condensed matter physics, every new claim of room temperature superconductivity will monopolize headlines worldwide and kick up tremendous hype. कह रहा है जी बिल्कुल उल्टा, बिल्कुल अनलाइक। लाइक का मतलब होता है बिल्कुल उसी तरह, अनलाइक का मतलब है बिल्कुल उससे उल्टा। किससे उल्टा भाई? कह रहा है जी उन डेवलपमेंट्स के जो दूसरी हैं, ऐसे घटनाक्रम जो दूसरे अलग टाइप के हैं इस फील्ड में, इस एरिया में जो है कंडेंस्ड मैटर फिजिक्स का, भौतिकी विज्ञान का ये एक स्पेशल फील्ड है कंडेंस्ड मैटर फील्ड। कह रहे हैं इनकी दूसरी जो डेवलपमेंट्स हैं इस फील्ड में अंदर जो दूसरी घटनाक्रम होती है, नई नई बातें होती हैं, कह रहे हैं उनसे बिल्कुल उल्टा। क्या चीज़? कह रहे हैं हर नया दावा जो है रूम टेम्परेचर की सुपर कंडक्टिविटी का, वो मोनोपोलाइज कर देगा, डोमिनेट कर देगा, मोनोपोली बना लेगा, टेक ओवर कर लेगा हेडलाइंस को, न्यूज़ हेडलाइंस को पूरी दुनिया में। तो सुपर जो कंडेंस्ड मैटर फिजिक्स का जो एरिया है इसमें कुछ भी नया होता है तो आपको कभी नहीं पता लगेगा, बस हो गया, वो अपने आप रिसर्च पेपर में छपेगा। ऐसा नहीं है आज तक पे बताया जाए आपको या आपको दैनिक भास्कर में न्यूज़पेपर में छपे, ऐसा नहीं आएगा। लेकिन ये जो चीज़ें हैं ना जो नहीं छपती, इनसे बिल्कुल उल्टा सुपर कंडक्टिविटी पे कोई बात होती है रूम टेम्परेचर पे तो वो दुनिया भर की हेडलाइंस में आपको दिखाई देगी। और ये जो क्लेम है ना इस तरह का, वो किक अप कर देगा, शुरू कर देगा, जो है स्टर अप कर देगा, प्रोवोक कर देगा बहुत ही ज़्यादा हाइप को, बहुत ज़्यादा हाइपर एक्टिविटी को, पब्लिसिटी को, एक्सपोजर को। समझ गए? चलिए, सुपर कंडक्टिविटी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसी कोई भी क्लेम आएगा तो आप उसकी हेडलाइंस हर जगह देखेंगे। सुपर कंडक्टिविटी के क्लेम आपको सब्जेक्ट बनाएंगे इसको। इसकी दो वर्ब्स हैं, पहली है will monopolise, दूसरी है will kick up. Will यहाँ भी लगी हुई है, यहाँ दूसरी बार नहीं लिखा गया क्योंकि पहली बार आ चुकी है। मोनोपोलाइज करना यानी डोमिनेट करना, किक अप करना यानी किसी चीज़ को स्टार्ट करना। हाइप का मतलब आप समझ गए हैं, बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ पे एक्टिविटी, हाइपर एक्टिविटी, उसकी पब्लिसिटी हो रही है, उसकी बात हो रही है, उस पर कंट्रोवर्सी हो रही है, है ना, हाइप।
हुआ क्या फिर? कह रहा है जी late last month researchers in South Korea announced via two preprint papers uploaded to the air ARXIV repository that they had found a material they called LK99 to be a superconductor at room temperature and ambient pressure. कह रहा ऐसा ही कुछ हुआ पिछले महीने के अंत में, लेट लास्ट मंथ में, जो रिसर्चर्स हैं साउथ कोरिया में, उन्होंने अनाउंस कर दिया। कहाँ अनाउंस किया और क्या अनाउंस किया? कह रहे हैं इन्होंने अनाउंस किया दो प्री प्रिंट पेपर्स के जरिए जो अपलोड किए गए थे इस वेबसाइट की रिपोजिटरी में। इस वेबसाइट के रिपोजिटरी होती है जहाँ पे कोई चीज़ आप जमा करके रखते हैं कि अभी इस पर काम चल रहा है, आप इसकी कॉपी रखो, जब हम बोलेंगे तो इसको आप पब्लिश कर देना, है ना। तो इस तरह से आपकी रिसर्च की भी रिपोजिटरी होती है जहाँ पे अपने रिसर्च पेपर को लॉकर में रख सकते हैं, ठीक है। रिपोजिटरी या platform where researchers can share and access preprint papers. तो कह रहे जी इसी तरीके से इस रिपोजिटरी में अपने दो पेपर अपलोड करके इन साउथ कोरियन रिसर्चर्स ने अनाउंस किया कि उनको मिल चुका है एक ऐसा मटेरियल जिसको वो कॉल करते हैं एल के नाइन्टी नाइन, जो है सुपर कंडक्टर रूम टेम्परेचर पे, रूम टेम्परेचर मतलब नॉर्मल टेम्परेचर, और एम्बिएंट प्रेशर पे, उस दबाव पे जो एम्बियंस का है, जो नॉर्मल हवा का है। ज़्यादा इसको अलग से दबाव देने की ज़रूरत नहीं है, ये मटेरियल अपने आप नॉर्मल जो प्रेशर है वन बार का, उसी पे भी सुपर कंडक्टिविटी दिखाता है। समझ गए अब? चलिए, दावा बहुत बड़ा है, रिसर्चर सब्जेक्ट है, अनाउंस्ड इनकी वर्ब है, दे की वर्ब हैड फाउंड। जब इन्होंने अनाउंस किया था उससे पहले वो पा चुके थे, फाउंड कर चुके थे, ढूंढ चुके थे, इसलिए अनाउंस वर्ब वी टू में है और हैड फाउंड ये है हैड प्लस में वी थ्री यानी पास्ट परफेक्ट में। जानते हैं ना बेसिक्स जो बच्चे कर चुके हैं, पास्ट परफेक्ट का इस्तेमाल होता है पास्ट के भी पास्ट के लिए। दे की वर्ब है कॉल्ड, एम्बिएंट का मतलब है related to your ambience, related to environment. Correct conventional superconductors, that is those whose superconducting abilities can be explained by Bardeen Cooper Schrieffer theory, are distinguished by four features. कह रहे परंपरागत तौर पे जो सुपर कंडक्टर्स होते हैं, जो फिजिक्स में पढ़ते आए हैं, कन्वेंशनल जो सुपर कंडक्टर्स हैं, कह रहे वो सुपर कंडक्टर्स जो एक्सप्लेन किए जा सकते हैं, जिनकी एबिलिटीज़ को समझाया जा सकता है इस थ्योरी के जरिए, बार्डिन कूपर स्क्रिफर। कह रहे ये डिस्टिंग्विश्ड होते हैं, ये अपने आप में अलग होते हैं चार फीचर्स की वजह से, चार गुणों की वजह से। अब वो चार फीचर्स आपको बता देगा। One of which has implications for industrial research and diagnostic applications that are impossible to overstate. कह रहे हैं इन चार फीचर्स में से एक फीचर जो है उसकी ऐसी इम्प्लीकेशंस हैं, उसकी बड़ी बड़ी इतनी कॉन्सिक्वेंसेस हैं, परिणाम हैं इंडस्ट्रियल के लिए, रिसर्च के लिए और डायग्नोस्टिक एप्लीकेशंस के लिए। डायग्नोस्टिक एप्लीकेशन मतलब आप हॉस्पिटल में गए, अपना एक्सरे करवाया, एमआरआई करवाया, डायग्नोस्टिक है ना, किसी भी चीज़ का आपने डायग्नोस डायग्नोसिस करवाया।
कह रहा है जी डायग्नोस्टिक के फील्ड में देख लो, या रिसर्च के फील्ड में देख लो, या इंडस्ट्री के फील्ड में देख लो, कह रहा है उनकी इतनी इम्प्लीकेशंस हैं इनमें से एक फीचर की कि जिनको ओवरस्टेट करना, जिनको बढ़ा चढ़ा के कहना इम्पॉसिबल है, अपने आप में नामुमकिन है। मतलब कितना भी बढ़ा चढ़ा के बता दो वो बात सच्ची होगी, इतना ज़्यादा वो ज़रूरी है इन चारों फील्ड में एक फीचर। और ये फीचर कौन सा है? वो फीचर है जी they can transport an electric current with zero loss. वो इलेक्ट्रिक करंट को जीरो लॉस के साथ में ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। लंबा सेंटेंस है लेकिन बड़ा आसान सा है। सुपर कंडक्टर जो हैं ट्रेडिशनल वाले, इनके चार फीचर्स होते हैं। इनमें से एक फीचर जो है वो ये है कि ये इलेक्ट्रिक करंट को एक जगह से दूसरी जगह बिना लॉस के ले जाएंगे। और ये जो फीचर है इसका रिसर्च, इंडस्ट्री और डायग्नोस्टिक एप्लीकेशन के फील्ड में इतना इंपॉर्टेंस है कि इसको आप कभी भी ओवरस्टेट नहीं कर पाएंगे। इसको कितना भी बढ़ा चढ़ा के बोलें वो सच ही निकलेगा। चलिए, कंडक्टर्स की वर्ब है, कंडक्टर्स की वर्ब है आर डिस्टिंग्विश्ड, एबिलिटीज़ की वर्ब है कैन बी एक्सप्लेन्ड, वन की वर्ब है हैज़, वन हमेशा सिंगुलर वर्ब लेता है, आपको पता होगा। दैट की वर्ब है आर, दैट आया है जो है इम्प्लीकेशंस के लिए, वो implications that are impossible to overstate. Overstate करना, एग्जैजरेट करना, किसी चीज़ को बढ़ा चढ़ा के बताना। दे की वर्ब है कैन ट्रांसपोर्ट। चलिए और आगे बढ़ते हैं। कह रहे scientist have been looking for a material that can superconduct without having to be cooled to very low temperatures. कह रहा है जी हमारे जो वैज्ञानिक है दुनिया भर के, वो ढूंढते आ रहे हैं, लुक फॉर करते आ रहे हैं एक ऐसे मटेरियल को जो सुपर कंडक्शन कर सकता है, जो बिजली को बिना लॉस के एक जगह से दूसरी जगह पे ले जा सकता है, बिना उसको कूल किए, बिना उसको ठंडा किए, बहुत ही लो टेम्परेचर्स तक, माइनस दो सौ पैंतीस डिग्री के आसपास तक, है ना। तो ये हमेशा से खोजते आ रहे हैं कि ऐसा ठंडा ना करना पड़े, बिना ठंडा किए कैसे जो है हम सुपर कंडक्टर बना सकते हैं। और कह रहा क्या दूसरी चीज़ है उसमें, and which does not require the application of extreme pressure, और जिस पे एक्सट्रीम प्रेशर का एप्लीकेशन भी ज़रूरी ना हो, जो हवा के दबाव से ही सुपर कंडक्टर बन जाए, उस पर अलग से पाँच बार का, दस बार का, बीस बार का टेम्परेचर जो है प्रेशर डालना ना पड़े। तो हमेशा से खोजते आ रहे हैं इस तरह का मटेरियल। ये साइंटिस्ट की वर्ब है have been looking for, PPC लगा हुआ है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस, ये ढूंढते आ रहे हैं, है ना, पहले भी ढूंढ रहे थे और आज भी ढूंढ रहे हैं। लुक फॉर करना, किसी चीज़ को ढूंढना। मटेरियल के लिए दैट आया, दैट की वर्ब है कैन सुपर कंडक्ट, विच की वर्ब है डज नॉट रिक्वायर। चलिए और आगे बढ़ते हैं। According to the new claim L K ninety nine fits the bill. नए क्लेम के हिसाब से, इस दावे के हिसाब से साउथ कोरिया के एल के नाइन्टी नाइन जो है फिट करता है इस बिल को। फिट द बिल का मतलब होता है सूटेबल होना किसी चीज़ के लिए, एकदम जैसा चाहिए वैसा ही होना, है ना, सूटेबल, फिट द बिल करना। एल के नाइन्टी नाइन की वर्ब है फिट्स। देखिए फिट द बिल और फुट द बिल, इन दोनों इडियम्स को थोड़ा कंफ्यूज मत करना, दोनों अलग अलग हैं। फिट द बिल तो आपने सीख लिया, सूटेबल होना। फुट द बिल का मतलब होता है किसी चीज़ की पेमेंट करना, भारी भरकम चीज़ की अकेले।
आपने पांच लोग हैं रेस्टोरेंट में खाना खाया, जनरली बहुत ज़्यादा बिल नहीं होता है पांच लोगों में, लेकिन अगर बहुत महंगा रेस्टोरेंट है और अगर आपका बिल पच्चीस हज़ार आ गया खाने पीने का या ड्रिंक्स का, और एक आदमी ने सारा बिल पे कर दिया, तब उस केस में बोलेंगे जिसने भी पे किया है that person Mohan Sohan Rohan ने हैज़ फुट द बिल। समझ गए ना, who will foot the bill, Rohan will foot the bill, Rohan जो है बिल को पे करेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोनों इडियम्स आज के क्विज में आपसे कंफ्यूज करके पूछी गई हैं, याद रखना इनको। आगे कह रहे हैं जी it is copper substituted lead apatite. जो एल के नाइन्टी नाइन है ये कॉपर को सब्सटीट्यूट करके लेड का एक एपेटाइट बनाया गया है। एपेटाइट का मतलब होता है एक स्टोन या मिनरल स्टोन, है ना, रॉक, इसको आप मिनरल बोलते हैं ना, एक मिनरल बनाया गया है कॉपर की जगह लेड को जो है इस्तेमाल करके। और क्या हुआ इसमें, कह रहे हैं while there have been quite a few claims in the last century of scientist having discovered room temperature superconductors, L K ninety nine has triggered more excitement, presumably because the group's preprint papers are free to access. कह रहा है पहली दफ़ा नहीं है, इस तरह के मजाक पहले भी हो चुके हैं। कह रहा है जहां बहुत सारे क्लेम्स रहे हैं पिछली सेंचुरी में वैज्ञानिकों के डिस्कवर कर चुकने के सुपर टेम्परेचर के, रूम टेम्परेचर के सुपर कंडक्टर्स को। हर दस बारह साल बाद कोई साइंटिस्ट बोलता है कि मैंने बना लिया, देखो रूम टेम्परेचर पे मैंने सुपर कंडक्टर का इस्तेमाल जो है बना लिया। ऐसे बहुत सारे क्लेम्स रहे हैं, there have been quite quite a few claims. कह रहे वहीं पे हुआ क्या, वहाँ पे हुआ ये, जस्ट मिनट इसकी मैं कलर दे दूँ सही। वहाँ पे हुआ ये, एल के नाइन्टी नाइन ने बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट को ट्रिगर किया है, बहुत ज़्यादा इस पे एक्साइटमेंट आ रही है एल के नाइन्टी नाइन के केस में। और क्यों आ रही है, प्रिज्यूमेबली या सपोजिटली या समझे जाने वाले तौर पे, देखे जाने वाले तौर पे, इसलिए बिकॉज क्योंकि ग्रुप के जो प्री प्रिंट पेपर हैं वो पब्लिक डोमेन में है, फ्री टू एक्सेस हैं। इन्होंने पेड जो अपने पेपर को नहीं रखा है, कोई भी आदमी इनको एक्सेस कर सकता है। Including some data pointing in the right direction, जिसमें कुछ शामिल भी है, कुछ डेटा जो पॉइंट करता है सही डायरेक्शन में, सही सही बात हमें अंदाज़ा देता है। And contain instructions to synthesize it and test its properties. और इन पेपर में इंस्ट्रक्शन भी दिए गए हैं इस सुपर कंडक्टर को सिंथेसाइज करने के, लेबोरेटरी में बनाने के और इसको यूज़ करने के, इसकी प्रॉपर्टीज़ को टेस्ट करने के। तो एल के नाइन्टी नाइन के केस के अंदर इन्होंने बहुत सारा डेटा पब्लिक डोमेन में रखा है। ये भी बताया इन्होंने कि आप इसको कैसे बना सकते हैं, कैसे टेस्ट करेंगे। तो ओवरऑल देख करके एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा है क्योंकि ये क्लेम ऑलमोस्ट हमें सच होता हुआ दिखाई देता है। क्लेम्स आपका सब्जेक्ट है, हैव बीन इसकी वर्ब है, एल के नाइन्टी नाइन की वर्ब है हैज़ ट्रिगर्ड, ट्रिगर करना किसी चीज़ को उकसाना। पेपर्स की वर्ब है आर, दूसरी वर्ब है इंक्लूड, तीसरी वर्ब है contain. Papers are free, papers include some data and papers contain instructions. Synthesize करना किसी चीज़ को बनाना लैब के अंदर, लेबोरेटरी के एनवायरनमेंट में। चलिए ये आपका पहला पैराग्राफ पूरा हो गया। अब सेकंड पैराग्राफ में आएंगे और यहाँ पे आप देखेंगे साइंटिफिक इंप्लीकेशंस क्या होंगी सुपर कंडक्टर के बन जाने की।
कह रहा है जी in a coincidental irony apatite is derived from the Greek to deceive. कह रहा है कोइंसिडेंटल आयरनी में एक बहुत ही ज़्यादा कोइंसिडेंट समझते हैं आप, संयोग भरी, आयरनी का मतलब होता है उपहास, एक बहुत ही संयोग भरे उपहास में, पैराडॉक्स में, एपेटाइट नाम का जो वर्ड है ये डिराइव किया गया है ग्रीक से, ग्रीक कल्चर से या ग्रीक लैंग्वेज से, और इसका मतलब है डिसीव करना, यानी किसी को धोखा देना। एपेटाइट वर्ड का मतलब ही होता है किसी को धोखा देना, है ना। और इन्होंने बोला कि हमने एपेटाइट बनाया है, तो ये हमेशा ऐसा ही लगता है सुपर कंडक्शन की जब भी कोई बात करे कि वो धोखा ही दे रहा है दुनिया को, है ना। आयरनी की बात है, हंसी की बात है कि इस वर्ड का मतलब ये निकलता है। चलिए एपेटाइट आप समझ गए हैं, रॉक मिनरल को बोलते हैं जो इन्होंने बनाया है अभी साउथ कोरिया ने, इसकी वो है इज डिराइव्ड। आयरनी आप समझ चुके हैं क्या होती है, उपहास। कोइंसिडेंटल मतलब जिसमें कोइंसिडेंस हो, जिसमें संयोग हो। डिसीव का मतलब है धोखा देना। All the claims of scientist having found a room temperature and ambient pressure superconductor so far have failed to withstand independent scrutiny. आज तक जितने भी दावे हुए हैं वैज्ञानिकों के ढूंढ लेने के सुपर टेम, टेम, रूम टेम्परेचर पे और एम्बिएंट प्रेशर पे सुपर कंडक्टर को, अभी तक वो फेल हुए हैं विदस्टैंड करने में, सामना करने में, फेस करने में, सस्टेन करने में इंडिपेंडेंट स्क्रूटनी को, स्वतंत्र जांच को। हमेशा जब भी साइंटिस्ट ऐसा बोलते हैं, बाद में उसकी किसी और लैब में स्क्रूटनी करवाते हैं, वो मटेरियल में उतने, उतना दम नहीं निकलता जितना दावा किया जाता है। समझ गए ना। चलिए क्लेम्स की वर्ब है हैव फेल्ड। विदस्टैंड करना, किसी चीज़ का सामना करना। ये वोकैब सफारी सीरीज में वर्ड आपको अच्छे से करवाया था। विदस्टैंड, वेदर, कॉप विद, है ना, एंड्योर, इन सब के मीनिंग्स में डिफरेंस क्या होता है। कह रहा है a room temperature and pressure superconductor is an immensely valuable thing attached to significant material as well as scientific prestige. कह रहे हैं एक रूम टेम्परेचर और प्रेशर का जो सुपर कंडक्टर है वो बहुत ज़्यादा एक वैल्यूबल थिंग है, बहुत कीमती चीज़ होगी वो, जो अटैच्ड होगी, लिंक्ड होगी, जुड़ी हुई होगी बहुत बड़ी प्रेस्टीज से, जो साइंटिफिक है। प्रेस्टीज का मतलब होता है आपका, आपकी गरिमा, आपका स्टैचर, रेपुटेशन, डिग्निटी, और साथ ही साथ बहुत सारे मटेरियल से, बहुत सारे फ़ायदे से, बहुत सारे मनी से समझ लो, है ना, पैसे से। समझ गए। ऐसा टेम्परेचर वाला अगर आप सुपर कंडक्टर बना देते हैं, आपको नोबेल प्राइज़ भी मिल जाएगा और साथ ही खूब पैसा भी मिलेगा। आपके इस खोज से जिस देश के हो वो देश ही अमीर हो जाएगा। इतना सारा मटेरियल ऐसे सुपर कंडक्टर से जुड़ा हुआ है। सुपर कंडक्टर की वर्ब इज इमेंसली मतलब बहुत बड़े लेवल पे, एक्सेप्शनली, रिमार्केबली। प्रेस्टीज का मतलब होता है रेपुटेशन, गरिमा या स्टैचर। कह रहा है this could prompt scientist to rush to publish their results before proper data verification. और कह रहा है बस यही चीज़ का हमें डर है, इस पूरी झंझट के मारे कि हमें पैसा मिल जाए, नोबेल मिल जाए, ये चीज़ प्रॉम्प्ट कर सकती है वैज्ञानिकों को कि वो रश करें, वो जल्दबाजी करें पब्लिश करने में अपने रिजल्ट्स को प्रॉपर डेटा वेरिफिकेशन से पहले, डेटा को सही तरीके से ऑथेंटिकेट करने से पहले। तो कहीं साउथ कोरिया ने जल्दबाजी में पेपर तो पब्लिश नहीं कर दिया है, बस हमें इसी चीज़ का डर है। इस पूरे जो नाम, पैसे और शोहरत की इच्छा की वजह से, इस ख्वाहिश की वजह से कहीं ये जल्दबाजी में सारा डेटा गलत सलत तो पब्लिश करके नहीं बैठे हैं। दिस की वर्ब है could prompt. प्रॉम्प्ट का मतलब होता है उकसाना, कंपेल करना, इंसाइट करना, फोर्स करना, ड्राइव करना, है ना। कह रहा है thus independent verification by qualified scientist becomes crucial. कह रहा है इसीलिए इंडिपेंडेंट वेरिफिकेशन जो है क्वालिफाइड साइंटिस्ट के द्वारा बहुत ज़रूरी बन जाता है, क्रूशियल बन जाता है ऐसे केसेस में। अब डैश लगा के क्या बता रहा है, for which South Korean group must share all the data. कह रहे हैं जिसके लिए साउथ कोरिया के ग्रुप को सारा डेटा शेयर कर देना चाहिए ताकि इसका नासा की लैब में, इंडिया की लैब में, कहीं भी डीआरडीओ, रशिया में, चाइना में, हर जगह इस क्लेम का, दावे का हम जो है अच्छे से टेस्टिंग कर पाएँ। अभी तक पूरा डेटा साउथ कोरिया ने नहीं दिया है, बस हमें यही इसी चीज़ का प्रॉब्लम है। वेरिफिकेशन की वर्ब है बिकम्स, ग्रुप की वर्ब है मस्ट शेयर। अब ये आगे बताएगा आपको एक लाइन में कि जब डेटा देते हैं तो उसका खतरा क्या होता है। कह रहा है जी checking if a material is a superconductor is difficult, requiring sophisticated equipment as well as information about how precisely to create the material in question. कह रहा है चेक करना कि कोई मटेरियल सुपर कंडक्टर है या नहीं, if a material is superconductor, ये अपने आप में बड़ा मुश्किल काम है, आसान नहीं है, है ना। इसके लिए आपको रिक्वायर करता है बहुत सारे मॉडर्न इक्विपमेंट चाहिए और साथ ही साथ इंफॉर्मेशन चाहिए कैसे प्रिसाइसली, कैसे सटीक तौर पे आप बना सकते हैं इस मटेरियल को जो इन क्वेश्चन है जिसकी बात की जा रही है। तो बहुत ही सोफिस्टिकेटेड माइंड, स्किल्स और इक्विपमेंट जब होगा तभी आप इस पूरे काम को कर सकते हैं। Checking if a material is superconductor, इस पूरे क्लोज की वर्ब है इज, चेकिंग इज डिफिकल्ट ऐसा समझ लो, मटेरियल की वर्ब है is, checking is difficult. Requiring PPSA है, सोफिस्टिकेटेड मतलब अल्ट्रा मॉडर्न, प्रिसाइजली मतलब सटीक तौर पे या एग्जैक्टली। कह रहे for another claim this year of a material that reportedly superconducts near room temperature and under much less pressure than others of its kind, its originators shared instructions to synthesize it. कह रहे एक और दूसरे दावे के लिए जो इसी साल आया था, for another claim this year, और वो जो था एक मटेरियल का जो रिपोर्ट किए जाने वाले तौर पे, कथित तौर पे सुपर कंडक्शन करवाता था रूम टेम्परेचर के आसपास ही और बहुत ही कम प्रेशर के साथ ही, बजाय उन अदर्स के जो उसी तरह के और हैं। रूम टेम्परेचर पे तो नहीं, लेकिन रूम टेम्परेचर से थोड़े कम टेम्परेचर पे, एम्बिएंट प्रेशर पे तो नहीं, लेकिन एम्बिएंट प्रेशर से थोड़े से ज़्यादा प्रेशर पे। कह रहा है ऐसा जो एक मटेरियल बनाया गया था, दावा किया गया था, इसके जो ओरिजिनेटर्स थे उन्होंने शेयर किया था इंस्ट्रक्शंस को इस मटेरियल को बनाने की, but refuse to share samples, लेकिन उन्होंने मना कर दिया सैंपल्स को शेयर करने से। क्यों मना कर दिया? Claiming they constituted intellectual property, claim करते हुए कि ये सारे सैंपल्स जो हैं कॉन्स्टिट्यूट करते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को इनके पेटेंट को, ऐसा समझ लो। बनाया, सब कुछ बताया, लेकिन उसका सैंपल नहीं दिया, क्योंकि सैंपल देंगे तो आप कॉपी कर लोगे, तो आपको हम दे तो टेस्टिंग के लिए रहे हैं, लेकिन आप टेस्ट करोगे और आपको लगेगा कि ये सही है बिल्कुल, आप अपना खुद का भी बना लोगे, तो फिर हमारे बनाने का हमें पैसा कैसे मिलेगा। तो सैंपल फैम्पल उन्होंने कुछ नहीं दिया, ऐसा आज भी एक सुपर कंडक्टर बना हुआ है, समझ गए। ओरिजिनेटर्स की वर्ब है शेयर्ड, दूसरी वर्ब है refused, they shared but they refuse to share samples. They की वर्ब है कॉन्स्टिट्यूटेड, दे आया ओरिजिनेटर्स के लिए। तो ये एक आ, डर या कंसर्न बताया गया है साइंटिस्ट कम्युनिटी में कि अपनी खोज के सैंपल्स को वो लोग बहुत जल्दी से शेयर नहीं करते हैं दूसरे साइंटिस्ट के साथ में, डर के मारे कि कहीं दूसरा वाला जो है मेरा क्रेडिट ना ले जाए। अगर आपसे यहाँ पे आरसी का क्वेश्चन बनाया जाए तो इस क्वेश्चन का रिप्लाई यही होगा। क्वेश्चन ये बनेगा कि साइंटिस्ट क्यों अपना अपनी खोज को शेयर करने से बचते हैं, है ना। तो ये आंसर बनेगा। कह रहा while this may be their refusal vitiated the proper process of science in the face of such an extraordinary claim. कह रहे जहाँ ये बात सच हो सकती है, दिस मे बी, ये हो सकता है कि वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी हो, वो पेटेंट करवाना चाहते हो। कह रहे लेकिन उनका जो मना करने का काम है उसने करप्ट कर दिया साइंटिफिक प्रोसेस को, proper science process of science को, और वो प्रॉपर प्रोसेस जो है इस चीज़ को फेस करते हुए, कन्फ्रंट करते हुए इन द फेस ऑफ ऐसे एक एक्स्ट्रॉर्डनरी क्लेम को, ऐसे एक अपने आप में ज़बरदस्त दावे को, है ना, ऐसे दावे में पूरी प्रोसेस साइंटिफिक होनी चाहिए थी, वो प्रोसेस ना हो पाई। चलिए, दिस की वर्ब है मे बी, देयर की वर्ब है रिफ्यूजल की वर्ब है विशिएटेड, विशिएट करना, करप्ट करना किसी चीज़ को। कह रहे finally despite the lucre lucre of a potentially revolutionary technology and bearing in mind that the margin of error in superconductivity research is very small, non-experts should wait for independent verification. कह रहे फाइनली बावजूद बहुत सारे ल्यूक्रे के, ल्यूक्रे का मतलब होता है पैसा, फाइनेंशियल गेन, मनी, है ना, बावजूद बहुत सारी धन संपदा के जो है एक पोटेंशियली रिवोल्यूशनरी रिवोल्यूशनरी टेक्नोलॉजी में, संभावित तौर पे क्रांतिकारी तकनीक में जो नए सुपर कंडक्टर की है, कह रहे इसके बावजूद, पैसे के बावजूद और बेयर करने के इस चीज़ को माइंड में कि मार्जिन ऑफ एरर जो है सुपर कंडक्टिविटी की रिसर्च में वो बहुत स्मॉल है। मार्जिन ऑफ एरर मतलब गलती की गुंजाइश। कह रहे इन दोनों चीज़ों के बावजूद नॉन एक्सपर्ट जो है ना उनको वेट करना चाहिए, उनको इंतज़ार करना चाहिए इंडिपेंडेंट वेरिफिकेशन का। आपको और मुझको वेरिफिकेशन का इंतज़ार करना ही चाहिए। यहाँ तक कि even if it is slow to come, ये बहुत धीमे धीमे वेरिफिकेशन होता है, स्लो होता है, from a qualified research group before making up their mind about it. एक क्वालिफाइड रिसर्च ग्रुप के द्वारा होता है, इससे पहले कि नॉन एक्सपर्ट जो हैं अपने माइंड को मेक करें, अपनी चीज़ अपने डिसीजन पे पहुँचे इस चीज़ के बारे में, इस चीज़ को लेकर के। तो अभी तक आपको और मुझे बिल्कुल नहीं समझना चाहिए कि साउथ कोरिया ने सुपर कंडक्टर बना दिया है। हमें वेट करना चाहिए साइंटिस्ट की एक्सपर्ट जो है टीम के वैलिडेशन का या उनके वेरिफिकेशन का। ये धीमे धीमे होगा, लेकिन वेट करना ज़रूरी है। जब ये हाँ बोल दे, हरी झंडी मिल जाए, उसी के बाद हम मानेंगे कि साउथ कोरिया ने सुपर कंडक्टर बनाया। समझ गए सेंटेंस को? चलिए, डिस्पाइट का मतलब बावजूद, ल्यूक्रे का मतलब है फाइनेंशियल गेन, इसी से वर्ड बना ल्यूक्रेटिव, जिसमें बहुत सारा पैसा हो, ल्यूक्रेटिव। मार्जिन ऑफ एरर की वर्ब है इस, नॉन एक्सपर्ट्स की वर्ब है शुड वेट, इट की वर्ब है is. Make up your mind मतलब अपने दिमाग को बनाना, अपना डिसीजन लेने की पोजीशन में आना। चलिए आगे बढ़ते हैं अब अपने क्विज की तरफ। एक ग्रामर कॉन्सेप्ट है, फटाफट उसको भी देख लो। कॉन्सेप्ट ये कहता है कि ये सारे वो स्पेशल वर्ड्स हैं, नाउन्स हैं, जिनको आप प्लूरल में इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। ये अनकाउंटेबल नाउन्स हैं, इनको यूज़ आपको ऐसे का ऐसा ही करना है अनकाउंटेबल फॉर्म में। इनकी वर्ब भी सिंगुलर होगी, कभी भी इनके आगे एस ना लगाएं और इनकी वर्ब को प्लूरल ना करें। चलिए यूज़ करके देखते हैं। ये नाउन्स देख लेना, bread, advice, paper, equipment, artillery, glass, है ना, न्यूज़, क्लॉथ, इंफॉर्मेशन, याद रखने पड़ेंगे। स्पाईवेयर, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर भी इसी का लिस्ट का पार्ट है। Three new spywares have been linked with the rising incidence of cyber crimes. तीन नए जो स्पाईवेयर्स हैं वो लिंक्ड हैं, वो जुड़े हुए हैं इस बढ़ी हुई इंसिडेंस से, बढ़ी हुई फ्रीक्वेंसी से स्पाई जो है साइबर क्राइम्स की। स्पाईवेयर्स नाम का वर्ड गलत है, इंग्लिश में ऐसा कोई वर्ड है ही नहीं, पीछे का ऐसा आपको निकालना पड़ेगा। लेकिन बात यह है कि तीन तो है ना, थ्री तो लिखा ही हुआ है, तो आपको कुछ ना कुछ प्लूरल बनाना पड़ेगा सेंटेंस में इस तीन को सेटिस्फाई करने के लिए। मान लीजिए न्यू स्पाईवेयर लिखा होता तो फिर ये सही हो जाता, आप इसको हैश बना करके सही कर देते। लेकिन तीन जब लिखा हुआ है तो अब सीधे स्पाईवेयर को नहीं छोड़ सकते आप। इस केस में आपको थ्री के बाद लिखना पड़ेगा थ्री पीसीज ऑफ, ठीक है। अब ये पीसीज ऑफ के साथ में वर्ब जो है हैव बीन भी सेटिस्फाई हो जाएगी, लेकिन स्पाईवेयर को आपने सिंगुलर बना दिया है, पीछे का एस निकाल दिया है। तो ये पीसीज ऑफ वाली ट्रिक याद रखें, जब भी सेंटेंस में कुछ प्लूरलिटी वाला रिक्वायरमेंट आ रहा हो वहाँ पे पीसीज ऑफ का इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे ही the prosecution presented three critical evidences to underpin his arguments. Prosecution ने प्रेजेंट किया, सरकारी वकील ने ला करके दिया तीन इंपॉर्टेंट गवाहों को या सबूतों को अपनी आर्गुमेंट्स को सपोर्ट करवाने के लिए, दलीलों को सपोर्ट करने के लिए। एविडेंसेस नाम का वर्ड अंग्रेजी में नहीं होता, पीछे का एस तो निकाल ही देना है विदाउट एनी डाउट। लेकिन एविडेंस जो है तीन है। अब फिर क्या करेंगे, पीसीज ऑफ नाम का फ्रेज जो है बीच में जो है ऐड कर देंगे। समझ पा रहे हैं ना मेरी बात को? ये पीसीज ऑफ इसीलिए ऐड किया क्योंकि यहाँ पे three two four five six various multiple ऐसा कोई एडजेक्टिव था जिसके बाद कुछ प्लूरल नाउन या प्लूरल किसी चीज़ की आपको ज़रूरत हो। अगर ये थ्री ना हो तो फिर ये पूरा ही निकाल दो, पीसीज ऑफ लिखने की ज़रूरत भी नहीं है, क्रिटिकल एविडेंस लिख दें, इससे आपका सेंटेंस सही हो जाएगा।
Each student was to write the essay on two papers that the teacher provided. Her student को एसे जो है लिखना था दो कागजों पे जो टीचर ने प्रोवाइड किया। पेपर्स नाम का वर्ड इंग्लिश में गलत है। पेपर जो है एक अनकाउंटेबल नाउन है। पेपर का मतलब होता है कागज। कागज को आप किलो में तोलते हैं, गिनने वाली चीज़ होती है वो होती है कागज की शीट। अरे बात समझ में? तो टू पेपर्स नहीं है यहाँ पे, आप यहाँ पे एस को निकालें और यहाँ लिखें टू पीसीज ऑफ नहीं, पीसीज ऑफ नहीं, इस केस में आप पीसीज ऑफ की जगह लिखेंगे शीट्स ऑफ। ठीक है, पेपर के लिए शीट नहीं आता, मतलब पीस नहीं आता, पीस भी आ सकता है, पीस ऑफ पेपर भी ठीक है, लेकिन शीट जो है एग्जाम के अंदर आप यूज़ करते हैं, शीट नाम का वर्ड स्पेशली इस चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है। चलिए मेरे ख्याल से कॉन्सेप्ट क्लियर है। आज के क्विज में इस कॉन्सेप्ट पे आपको कुछ क्वेश्चंस मिलेंगे। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पैसेज के हिसाब से क्यों ऐसे क्लेम्स जो हैं रूम टेम्परेचर के सुपर कंडक्टर्स के वो वाइड स्प्रेड अटेंशन को, हाइप को अट्रैक्ट करते हैं। क्या रीज़न है कि हर आदमी सुपर कंडक्टर के दावे की बात करने लगता है अखबारों में, न्यूज़पेपर और टीवी मीडिया में? तो पांच आपको कारण दिए गए हैं, हिंदी में इनका मीनिंग निकालो, एक इसका कारण बनेगा। बहुत आसान क्वेश्चन है ये, अगर मैं आपसे वैसे पूछूं तो आप बिना आंसर देखे भी जवाब दे सकते हो, बिना इन ऑप्शंस को देखे भी। भाई सुपर कंडक्टर से क्यों इतनी अट्रैक्शन होती है? पैसा है इसमें, शोहरत है इसमें, जो बनाएगा वो आदमी जो है उसका देश और वो आदमी वो अपने आप ही इतिहास में दर्ज हो जाएगा बहुत लंबे वक्त के लिए। अब इसका हिंदी मीनिंग निकाल के सही आंसर चूज़ करो। फर्स्ट कमेंट में आंसर डाल रहे हैं, वहाँ से आप मैच कर सकते हैं। सेकंड देखो, how does author explain, author कैसे एक्सप्लेन करता है ल्यूक्रे के कॉन्सेप्ट को सुपर कंडक्टिविटी रिसर्च में? ऑथर का ल्यूक्रे वर्ड से क्या मतलब है ये आपसे पूछ रहा है सुपर कंडक्टिविटी की रिसर्च के फील्ड में। तो मीनिंग तो आपको बता ही चुके हैं, वर्ड ल्यूक्रे से ल्यूक्रेटिव भी बनता है, है ना। सही मीनिंग को ल्यूक्रे का निकालो इन पांचों ऑप्शंस में, खुद से निकालना पड़ेगा और फर्स्ट कमेंट से चेक करना पड़ेगा। मैं ही करवा दूंगा तो आंसर भी मैं बना दूं, क्वेश्चन भी मैं बना दूं, करवा भी मैं ही दूं, नहीं हो पाएगा ना फिर ऐसे, पेपर भी मैं ही दूंगा फिर। इसलिए आपके भरोसे छोड़ता हूँ कि खुद से थोड़ा दिमाग चलाओगे तो ठीक है ना, थोड़ा सा आपका वार्म अप होगा। रोज़ चार पांच क्वेश्चन सोल्व किया करो इस तरीके। थर्ड में पूछ रहा है फुट द बिल ईडियम का क्या मीनिंग है, मेरे ख्याल से आसानी से आप निकाल लेंगे। सिनोनिम पूछ रहा है विशिएट का, है ना, ये वर्ड आप अच्छे से कर चुके हैं, चार आपके पास सिनोनिम्स हैं, चार वर्ड्स हैं, एक सिनोनिम को चूज करें। रस्टिक का सिनोनिम पूछ रहा है, रस्टिक वर्ड भी आप ऑलरेडी अच्छे से जानते हैं, इसका एंटोनिम आपको बताना है, ठीक है, एंटोनिम। छवें से आठवें में तीन एरर्स मिलेंगी, तीनों एरर्स आपको मिल सकती हैं इस वर्ड में, और दूसरी मिल सकती है इस वर्ड के आसपास, और तीसरी मिल सकती है इस वर्ड के आसपास। एक ही कॉन्सेप्ट पे तीनों एरर्स बेस्ड हैं, मेरे ख्याल से आप निकाल लोगे। फर्स्ट कमेंट में आंसर डाल दिए गए हैं, वहाँ से मैच कर लेना। आउट ऑफ एट कितने मार्क्स मिले जरूर से बताएं। मुलाकात लेंगे आपसे कल। Until then, signing signing out.